गर्मियों में ठंडी ठंडी चीज़ें खाने या पीने का बड़ा मन करता है, लेकिन हर ठंडी चीज़ हमारे पेट को भी ठंडा रखे ये ज़रूरी नहीं। तो आज हम ऐसे ही ज़बरदस्त और आसान रेसिपी बनाएँगे जिसे खाने में भी मज़ा आएगा और ये हमारे पेट को भी ठंडा रखेगा। गर्मी में अक्सर हम किचन से भी जल्दी फ्री होना चाहते हैं तो ये झटपट बनने वाली रेसिपी बहुत काम आएगी। तो चलिए ये सिंपल लेकिन टेस्टी Curd Rice बनाना शुरू करते हैं।
नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
तड़के वाले दही चावल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप चावल ले लिए हैं। अब चावल जो मैं ले रही हूँ वो बासमती है, लेकिन आप चाहें तो नॉर्मल चावल यानी जो खिचड़ी वाले चावल आते हैं उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यदि आप खिचड़ी वाले चावल बना रहे हैं तो चावल को डायरेक्ट पका सकते हैं, और क्योंकि मैंने बासमती चावल का इस्तेमाल किया है तो इन चावलों को थोड़ी देर भिगोएंगे तो इससे चावल हैं वो बहुत ही अच्छे बनते हैं, अच्छे सॉफ्ट भी हो जाते हैं। तो पहले पानी डालकर हम इन चावलों को दो तीन मिनट अच्छे से धो लेते हैं इस तरह रगड़ कर, ताकि इनका एक्स्ट्रा स्टार्च है वो निकल जाए। इन तड़का वाले दही चावल को बनाने के लिए आप चाहें तो लेफ्ट ओवर राइस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, यानी जो बचे हुए चावल होते हैं उनका इस्तेमाल करके भी ये रेसिपी बनाई जा सकती है। लेकिन गर्मियों में हमें ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए कि ताज़ा खाना बनाकर ही हम खाएं। इसके लिए जो चावल हैं वो भी हम फ्रेश ही बना लेते हैं। तो चावल को मैंने अच्छे से धो लिया, दो तीन बार पानी डालकर, और फिर से इनमें पानी डालकर हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। बीस मिनट हो चुके हैं, चावल काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं। तो जो चावल का ये पानी है वो तो हम निकाल देंगे और इन चावल को हम डालेंगे एक प्रेशर कुकर के अंदर, क्योंकि तड़का वाले दही चावल बनाने के लिए हमें एकदम सॉफ्ट कुक चावल चाहिए। अब जितने हमने चावल लिए थे उसी कप को माप कर हम ढाई गुना इसमें पानी डाल देंगे। तो ये ढाई कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है और मैं नमक चावल को पकाते समय ही डाल रही हूँ। आप चाहें तो दही में भी नमक डाल सकते हैं। तो पकाते समय हम नमक डाल देंगे तो बढ़िया नमकीन फ्लेवर चावल में आ जाएगा। नमक को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसमें दो विसल लगाएंगे। कुकर में दो सीटी लगाने के बाद गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे और इसका प्रेशर ख़त्म होने देते हैं। तब तक हम दही को भी फेंट लेते हैं। तो मैंने हाफ़ के जी दही लिया है, ताज़ा जमा हुआ दही का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि दही ज़्यादा खट्टा होता है तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। तो आप हल्का खट्टा दही ले सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा खट्टा दही इस्तेमाल ना करें। तो एक विस्कर की हेल्प से मैं इसे विस्क कर लेती हूँ। इससे जो दही है वो एकदम क्रीमी हो जाएगा और स्मूथ हो जाएगा, तो देखने और खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो ये हमारा एकदम क्रीमी टेक्सचर वाला दही तैयार है। इस दही को हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए, क्योंकि ये जो तड़के वाले चावल होते हैं ना वो ठंडे ठंडे बड़े ही अच्छे लगते हैं।
और यहाँ पर प्रेशर कुकर का प्रेशर भी ख़त्म हो गया है तो इसे खोल लेते हैं। और ये देखिए चावल कितने अच्छे से सॉफ्ट कुक हो चुके हैं, साथ ही ये खिले खिले भी दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर अब ये जो चावल हैं वो भी जल्दी से ठंडे हो जाए, इसके लिए एक बड़े बर्तन के अंदर इसे फैला के रख देते हैं। तो इन्हें पंखे के नीचे रख देंगे तो दो मिनट के अंदर ही ये ठंडे हो जाएँगे। जब चावल रूम टेम्परेचर पर आ जाएँ तो इन्हें एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप सारे चावल का इस्तेमाल अभी करें, आपको जितना बनाना हो उतने चावल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे ये ठंडा ठंडा फेंटा हुआ दही। तो यहाँ पर अच्छे से चावल के अंदर दही मिक्स हो जाए उतना दही हम इस्तेमाल करेंगे। तो अब बढ़िया से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इन चावलों में बहुत ज़्यादा दही भी नहीं होना चाहिए और इतना कम दही भी नहीं होना चाहिए कि जो चावल हैं वो ड्राई लगे, क्योंकि इन चावल को थोड़ी देर हम फ्रिज में रखेंगे ठंडा होने के लिए ना तो ये दही को अच्छे से अब्सॉर्ब कर लेंगे। तो देखिए इस तरह का टेक्सचर हमें चाहिए। तो ये दही चावल तो हमने मिक्स कर ही लिए हैं। अब इसके लिए तैयार करेंगे तड़का। तो इसके लिए तड़का पैन के अंदर एक से दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे। अब जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच कच्ची चना दाल, यानी ये ड्राई चना दाल है, भिगोई हुई चना दाल नहीं है। तो इनका क्रंच और टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इन चावलों में। इसी तरह से एक चम्मच मैंने उड़द दाल भी ले ली है। और अब इसी के अंदर हम कुछ सेकंड दालों को पकाने के बाद आधा चम्मच डालेंगे राई या फिर सरसों। कुछ सेकंड के लिए तीनों चीज़ों को हम पका लेते हैं। यहाँ पर तड़के वाले चावल में आप चाहें तो मूंगफली, काजू या फिर कच्चे प्याज का इस्तेमाल भी कर सकते हैं यदि आपको पसंद हो। कुछ सेकंड इन तीनों को पकाने के बाद हम इसके अंदर आधा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा के साथ ही डालेंगे एक चम्मच बारीक कटी हुई अदरक, जो इनका टेस्ट और भी बढ़ा देगी। साथ ही अपने तीखेपन के हिसाब से एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी इसमें ऐड करें तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर इनमें आएगा। ध्यान रखना है कि हरी मिर्च का इस्तेमाल ज़्यादा भी नहीं करना है, क्योंकि चावल ज़्यादा तीखे हो जाएँगे तो फिर खाने में अच्छे नहीं लगेंगे और बाकी फ्लेवर्स नहीं आ पाएँगे। दो चुटकी हींग भी ऐड कर देंगे और साथ ही ऐड करेंगे छः सात करी पत्ता और लास्ट में मैं एक साबुत लाल मिर्च को इस तरह तोड़कर इसमें डाल रही हूँ। तो इससे ये ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होंगे और थोड़ा जो लाल मिर्च का फ्लेवर है वो इसमें आएगा, जो खाने में बड़ा ही अच्छा लगेगा। बस लो फ्लेम पर सारे तड़के को हम पका लेते हैं। तो एकदम कम तेल में ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी लंच या ब्रेकफास्ट बनकर तैयार हो जाता है, जो खाने में भी अच्छा लगता है और बनाने में एकदम आसान है। तो अब ये तड़का इन चावल के ऊपर लगा कर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारे तड़के का फ्लेवर इन दही चावल के अंदर अच्छे से आ जाएगा और थोड़ा सा मैं फ्रेशनेस के लिए इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल रही हूँ। इसे भी साथ में ही मिक्स कर लेते हैं। तो है ना फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा सिंपल रेसिपी बनाने में भी आसान है और खाने में बहुत ही लाजवाब है।
तो ये हमारे ठंडे ठंडे तड़के वाले दही चावल तैयार हैं। नॉर्मली मैं कहती हूँ कि गर्मा गर्म हम सर्व कर लेते हैं, लेकिन आज मैं कह रही हूँ कि चलिए ठंडा ठंडा सर्व कर लेते हैं। इन चावल को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं तो इनके साथ थोड़ा सा अचार रख लेती हूँ और खाना कंप्लीट करने के लिए रख लेती हूँ थोड़ा सा मीठा। तो ये मेरा बहुत ही टेस्टी सा लंच बन कर के तैयार है। I hope आपको भी ये बहुत पसंद आएगा। तो आप भी जल्दी से ये रेसिपी ट्राई करें और कैसी बनी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को भी लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरी ऐसी और भी आसान और टेस्टी रेसिपी जानते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। साथ ही घंटे का बटन ज़रूर दबा दें ताकि जो भी नया वीडियो मैं पोस्ट करूं उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाए। ये बिल्कुल फ्री है। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।